जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा the ratio of the number of boys and girl, boys और girl in a village three ratio two, यानी कि एक विलेज के अंदर गर्ल्स एंड बॉयज़ की रेशियो दे रखी है। तो यहाँ पर देखिए थ्री प्लस का टू एम यानी कि फाइव है, तो मैं फाइव के मल्टीपल में कोई नंबर मान लेता हूँ। मैंने मान लिया कि नंबर जो है, टोटल नंबर जो है गर्ल्स और बॉयज़ का सम जो है वो फिफ्टी है। तो इसमें से जो है फिर थर्टी मेरी क्या हो जाएगी आपकी, थर्टी जो है हो जाएगा आपका बॉयज़ हो जाएगा, और ये मेरे पास ट्वेंटी जो हो जाएंगी वो मेरी गर्ल्स हो जाएंगी, ये एग्जामिनर ने कहा है। फिर उसने कहा if thirty percent of the boys and seventy percent of the girl appear in an examination, the ratio of the number of student appear in the examination to that not appear in the exam in the same examination. यानी एग्जामिनर ने क्या कहा कि जो एग्जाम में अपेयर हुए हैं वो बॉयज़ हैं थर्टी परसेंट, यानी कि थर्टी परसेंट को मैं लिख सकता हूँ थ्री रेशो में सेवन। ये थ्री जो है मेरे पास में अपेयर होंगे, आप थर्टी परसेंट निकालेंगे इसका तो ये थर्टी परसेंट होगा, ये इसका सेवेंटी परसेंट होगा जो अनअपेयर हुए हैं। तो इसका मतलब इन दोनों का सम मैं करूँगा तो मेरे पास कितना आएगा टेन, और ये टेन जो है इस थर्टी के बराबर होना चाहिए, तो किससे मल्टीप्लाई करें थ्री से, तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन तो मेरे अपेयर होंगे और ट्वेंटी वन क्या होंगे मेरे अनअपेयर बॉयज़ होंगे। ठीक है, ऐसे सेम हम देखेंगे इसका सेवेंटी रखा है, देखिए इसका थर्टी निकालता है, इसका सेवेंटी कैसे निकालेंगे, अगर हंड्रेड था तो सेवेंटी इसको मिले होंगे अपेयर होंगे और थर्टी अनअपेयर गर्ल हुई होंगी, इन दोनों काटेंगे तो सेवन रेशो थ्री में आएगा। तो मैंने फिर इसको रख लिया इनका गर्ल का, तो ये सेवन रेशो में थ्री ये मेरे पास अपेयर है, बट इन दोनों का जब मैंने सम किया था वो सम अगेन टेन आया, टेन नहीं है ट्वेंटी होना चाहिए, इस टू से मल्टीप्लाई किया तो ये कितना हुआ आपका, ये ट्वेंटी बन जाएगा। तो इसी को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी तो मेरे अपेयर होंगे और सिक्स मेरे अनअपेयर होंगे। अब एग्जामिनर ने क्या पूछा है मेरे से कि मुझसे पूछा है कि अपेयर इन द एग्जामिनेशन और नॉट अपेयर का रेशियो पूछा है। अपेयर कितने हुए यहाँ पर देखिए नाइन अपेयर हुए हैं और गर्ल कितनी फोर्टीन हुए हैं, बॉयज़ नाइन है और गर्ल कितनी है मेरी फोर्टीन है। तो अगर मैं इन दोनों को जोड़ूंगा तो मेरे पास ट्वेंटी थ्री बॉयज़ आ जाएंगे और गर्ल आ जाएंगी। वो कौन सी जो अपेयर हुई हैं, ये नाइन गर्ल्स और फोर्टीन, सॉरी नाइन बॉयज़ और फोर्टीन गर्ल्स दोनों को जोड़ा तो ट्वेंटी थ्री मेरे क्या होंगी अपेयर गर्ल और बॉयज़ आ जाएंगे। अनअपेयर मतलब ये ट्वेंटी वन है और ये मेरे पास में कितना आपका सिक्स है, तो ये मेरे पास में ट्वेंटी सेवन आ जाएगा। ये वो, ये वो है गर्ल्स और बॉयज़ का सम जो अपेयर नहीं हुए हैं, तो इसका मतलब आंसर जो आएगा ट्वेंटी थ्री रेशो ट्वेंटी सेवन आएगा, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आएगा। एक बार फिर देखते हैं इस क्वेश्चन को।
एक्चुअली में एग्जामिनर ने क्या कहा कि जो नंबर ऑफ गर्ल्स और बॉयज़ है एग्ज़ाम में जो अपेयर हुए हैं या फिर एग्ज़ाम जिन्होंने दिया है वो टोटल कितने हैं, वो थ्री रेशो टू में है। तो मैंने मान लिया कि इनके मल्टीपल में एक फिफ्टी नंबर में टोटल स्टूडेंट्स हैं, गर्ल्स और बॉयज़ का सम है। तो इसमें से थर्टी यानी इसमें से मैंने थ्री रेशो में निकाला तो ये मेरे पास थर्टी मेरे पास ये हो जाएगा और ट्वेंटी मेरे पास में गर्ल्स हो जाएगी। अब उसमें से उसने कहा कि जो थर्टी परसेंट जो बॉयज़ है उसमें जो अपेयर हुए हैं वो अपेयर कितने हुए हैं आपके थर्टी परसेंट हुए हैं। तो इसका थर्टी परसेंट निकालोगे तो नाइन आएगा और नाइन जब आएगा, नाइन को अगर आप थर्टी में से माइनस करोगे तो ट्वेंटी वन जो आएगा मेरे वो अनअपेयर आएगा, ये वाला आएगा। ऐसे ही गर्ल का था, गर्ल कितनी टोटल मेरे पास ट्वेंटी थी, उसमें सेवेंटी परसेंट जो थी वो क्या थी, अपेयर थी। तो इसका सेवेंटी परसेंट निकालेंगे तो फोर्टीन आएगा, फोर्टीन को ट्वेंटी से माइनस करेंगे तो सिक्स बचेगा वो जो अनअपेयर हुई होंगी। तो एग्जामिनर ने यही पूछा है कि जो टोटल बॉयज़ और गर्ल अपेयर हुए हैं और जो नहीं हुए उनका रेशियो बताओ। तो गर्ल जो थी वो फोर्टीन अपेयर हुई थी, बॉय जो थी नाइन हुई थी, दोनों को ऐड किया तो ट्वेंटी थ्री मेरे अपेयर हुए थे। अनअपेयर वाले ट्वेंटी वन बॉयज़ थे और सिक्स मेरी गर्ल थी, दोनों को ऐड किया तो ट्वेंटी थ्री रेशियो ट्वेंटी सेवन आया। यानी कि इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो डी होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।